नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सबका स्वागत है आप सभी का अच्छी टिप्स यूट्यूब चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा काली चींटी घर में होने से क्या होता है दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्थ हो सके तो चलिए शुरू करते हैं जोतिश और वास्तो दोनों ही मानते हैं कि यदि घर में आपके बार-बार चीटिन्या निकल रही हैं तो इसका मतलब कुछ न कुछ होता है अमुमन घर में काली चींटीओं का निकलना सुख और एश्वर्य का संकेट माना जाता है काली चींटीओं को भोजन देना जोतिश में बहुत ही पुन्यकर्म माना गया है और यही कारण है कि लोग इनके सामने शक्कर आटा जैसे खाद्यपदार्थ डालते हैं लेकिन कई बार घर में लाल चीटिया भी निकलती है वास्तु में इन चीटियों के निकलने के अलग-अलग मायने बताए गए हैं तो आएए जाने वास्तु से जुड़ी चीटियों की बातें यदि लगातार लंबे समय से घर में से चीटिया निकर रही हैं तो इसका मतलब है कि जीवन में कुछ न कुछ तो होने वाला है अमूमन हम घरों में चीटियों का निकलना सामान्य समझते हैं और कई बार इनके निकलने से हम परेशान भी होते हैं लेकिन ये चीटिनियां हमारे लिए कुछ संकेत लेकर आ रही होती है जाने क्या संकेत देती हैं ये चीटियां चीटियां घर में उपर की ओर जा रही हैं तो ये आप के लिए शुब संकेत हो सकता है उपर की ओर जाती चीटिनिया आपके विकास और प्रक्ति का संकेत देती है वही नीचे की ओर उतर रही चीटिनिया आपको किसी घाटे का संकेत देती है घर में काली चींटियां ही नजर आ रही हैं, तो इसका मतलब है आपकी जिंदगी में सुख और एश्वर्य के दिन आने वाले हैं जोतेश में काली चींटियों को खाना खिलाना शुभ माना गया है यदि चीटियां चावल के बरतन से निकल रही हैं तो ये शुग संकेत है ये संकेत धन आगमन का होता है साथ ही आर्थिक तंगी दूर होने और अन से घर भरे होने का भी ये संकेत होता है काली चींटियां आने से भौतिक सुख वाली चीजों के लिए भी शुब माना जाता है यदि घर में लाल चींटियां दिख रही हैं तो ये अशुबता का संकेत होता है भविश्य की परेशानियों, विवाद, धन से खर्च का संकेत ये दे रही होती है यदि लाल चींटियां मुह में अंडा लेकर घर में नजर आएं तो यह संकेत शुब होता है इसका मतलब होता है कि आपके घर में कुछ न कुछ प्रक्ति होगी काली चींटियां घर में उत्तर या दक्षन दिशा से आती हैं तो यह बहुत ही शुब संकेत है लेकिन यदि ये पूर्व दिशा से चींटियां आ रही हैं तो नकारात्मक सूचना आपके घर आ सकती है पश्चिन दिशा से चींटियां आएंगी तो आपकी बाहर यात्रा के योग बन सकते हैं तो वास्तु के अनुसार चीटियों का होना कुछ न कुछ संकेत दे रहा होता है इन संकेतों को समझ कर आप अपने अगले कदम तै कर सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा लें धन्यवाद